हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और हम डिस्कस कर रहे हैं Discrete Mathematics के अंतर्गत graph theory पर। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं isomorphic graph. वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस प्राप्त हो सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले देखते हैं इसकी definition. Two graphs G and G dash are said to be isomorphic to each other if there is a one-to-one correspondence, that is bijection, between their vertices and between their edges such that the incidence relationship is reserved. दोस्तों, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या है, दो ग्राफ होते हैं, एक है जी और दूसरा है जी डैश, और इन दोनों को isomorphic graph कहा जाएगा तब जब ये one to one correspondence that means bijection relationship maintain करें, साथ ही साथ कहाँ कहाँ पर वर्टाइसेस और एजेस के लिए। साथ ही हमको देखना पड़ेगा कि ये इंसिडेंस रिलेशनशिप को मेंटेन कर रहा है या नहीं। इनके एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि isomorphic graph क्या होता है और किस तरह से चेक किया जाता है। एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक ग्राफ है जी और वहाँ पे कुछ वर्टाइसेस इस तरह से हैं, ये आपस में इस तरह से कनेक्ट हैं, vertices A B C D और ई, और जो एजेस हैं उसकी काउंटिंग कर लेते हैं, one two three four five six. इसी तरह एक और ग्राफ दिया हुआ है जी डैश, और वहाँ पे जो वर्टाइसेस हैं कुछ इस तरह से दिए हुए हैं, V one V two V three V four V five. Edges हैं E one E two E three E four E five E six. अब हमको ये देखना है कि ये दोनों जो ग्राफ दिए हुए हैं ये isomorphic graph है या नहीं। तो इसके लिए इंसिडेंस रिलेशनशिप को मेंटेन करना आवश्यक है। यदि इंसिडेंस रिलेशनशिप मेंटेन होता है तब कहीं हम कहते हैं कि ये ग्राफ isomorphic graph है। इसके अलावा तीन पॉइंट्स और होते हैं जिन पर हम चेक करते हैं, जैसे कि सेम नंबर ऑफ वर्टाइसेस होना चाहिए, सेम नंबर ऑफ एजेस होना चाहिए और साथ ही साथ जो डिग्री सीक्वेंस है वह भी सेम होना चाहिए। तो पहले देखते हैं इसका डिग्री सीक्वेंस क्या है। यहाँ पर लिखते हैं Degree sequence of G. Degree sequence का मतलब क्या होता है, यदि हम इन वर्टेक्स की डिग्री निकालें तो वर्टेक्स की डिग्री क्या क्या निकलती है देखते हैं। इस वर्टेक्स की डिग्री है थ्री, यहाँ पर है टू, सी की डिग्री भी है थ्री, डी की भी है थ्री और ई की है वन। अब इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको लिख देना है तो वो इसका डिग्री सीक्वेंस कहलाता है। जैसे थ्री थ्री और थ्री तीन बार हैं तो इसको हम लिखेंगे थ्री थ्री थ्री, फिर टू एक बार है तो यहाँ पे लिखेंगे टू और फिर वन है तो इसको लिखेंगे वन। ये इसका डिग्री सीक्वेंस कहलाएगा। इसी तरह ग्राफ जी डैश का देखते हैं। इस वर्टेक्स की डिग्री है वन, इसकी है थ्री, यहाँ पर भी थ्री, इसकी भी थ्री है और यहाँ पर है टू। इसका डिग्री सीक्वेंस क्या बनेगा, degree sequence of G dash. तो देखिए three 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 two one, तो यहाँ पर डिग्री सीक्वेंस तो दोनों का बराबर है। साथ ही साथ वर्टेक्स अगर हम काउंट करें तो यहाँ पर कितने वर्टेक्स हैं, one two three four five, यहाँ पर one two three four five, vertex भी सेम है। नंबर ऑफ एजेस काउंट करते हैं तो यहाँ पे कितनी एजेस हैं, सिक्स, और यहाँ पर भी ई वन से लेकर ई सिक्स है। मीन्स यहाँ पे हर तरह से तीनों कंडीशन के हिसाब से ये सेटिस्फाई हो रहा है। लेकिन सबसे ज़रूरी पॉइंट क्या होता है, इंसिडेंस रिलेशनशिप, मतलब जो भी यहाँ पे डिग्री सीक्वेंस है या डिग्रीज जो है उनका रिलेशनशिप यहाँ पे मेंटेन होना चाहिए। किस तरह से मेंटेन होना चाहिए अब हम वो देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चेक करते हैं कि यदि हम बात करें वर्टेक्स के ऊपर, पहले हम चेक करते हैं वर्टेक्स के लिए। तो वर्टेक्स में क्या है, जैसे यहाँ पर वर्टेक्स है ए, तो इस ए की मैपिंग कहाँ हो पाएगी उसके लिए हमको चेक करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे वन टू वन का Relation मेंटेन होना चाहिए, तो यहाँ one to one onto that means bijection का जो Relation है वो मेंटेन होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है, ए का यदि हम मैपिंग देखते हैं तो ए की जो प्रॉपर्टी है वो क्या है कि ए की जो डिग्री है वो क्या है, थ्री है। तो यहाँ पे जो भी आप वर्टेक्स लोगे उसकी डिग्री कितनी होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए। साथ ही साथ जो ए के एडजेसेंट वर्टेक्स है उनकी डिग्री क्या क्या है, टू है, थ्री है और थ्री है। तो यहाँ से हमको वही वर्टेक्स उठाना है जिसके एडजेसेंट वर्टेक्स की डिग्री टू थ्री थ्री हो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यदि हम वी थ्री को लें तो वी थ्री के जो एडजेसेंट है उसकी थ्री थ्री टू मीन्स हम इसको ले सकते हैं, और या फिर हम बी वन को भी ले सकते हैं। बी वन के भी जो एडजेसेंट है वो क्या है, थ्री थ्री और टू डिग्री के लिए है। तो यहाँ पर जो ए की जो मैपिंग है वो या तो वी वन हो सकता है या फिर वी थ्री हो सकता है, तो हम दोनों में से कोई एक भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिया वी वन. इसी तरह एफ वी के लिए चेक करते हैं। देखिए अब बी की डिग्री क्या है, टू है, तो यहाँ से हमको वही वर्टेक्स लेना है जिसकी डिग्री टू है।
साथ ही साथ इनकी जो एडजेसेंट है वो क्या है, दोनों ही वर्टेक्स की डिग्री कितनी है, तीन तीन है। तो यहाँ पे देखिए ऐसा कौन सा वर्टेक्स है जिसकी डिग्री दो है और उसके एडजेसेंट की डिग्री तीन तीन है। तो यहाँ पे we to है, we to की डिग्री टू है और इसके एडजेसेंट वर्टेक्स की थ्री डिग्री और यहाँ पर भी थ्री डिग्री। तो इसकी मैपिंग क्या हो गई, we to हो गया। फिर देखते हैं सी वर्टेक्स के लिए, सी वर्टेक्स देखते हैं तो सी की डिग्री कितनी है, तीन है और इसके जो एडजेसेंट है वो क्या है, टू है, थ्री है, थ्री है। तो यहाँ से हम किसको ले सकते हैं, वी थ्री को, है ना। वी थ्री डिग्री कितनी है, तीन है और इसके एडजेसेंट वर्टेक्स की डिग्री क्या है, थ्री थ्री टू। फिर लेते हैं डी के लिए, डी की डिग्री कितनी है, तीन है और उसके एडजेसेंट की डिग्री क्या है, वन है, थ्री है और थ्री है। तो यहाँ पे कौन मिलेगा हमको, डी की डिग्री, यहाँ पे हमको मिलेगा वी फोर। वी फोर की डिग्री कितनी है, तीन है और इसके एडजेसेंट की डिग्री वन है, थ्री है और थ्री है। तो यहाँ पर आ गया वी फोर। फिर एफ ई, अब एफ ई की डिग्री कितनी है, मतलब एक डिग्री वन है। तो यहाँ पर देखिए एक ही ग्राफ है, एक ही वर्टेक्स है जिसकी डिग्री वन है, वी फाइव। तो यहाँ पर आ गया वी फाइव। ठीक है, इसी तरह आपको एजेस के लिए भी देखना है। ठीक, एजेस के लिए देखते हैं तो जैसे यहाँ पे वन एज है, वन नंबर की जो एज है, अब वन नंबर की एज के इक्विवेलेंट कौन होगा यहाँ पे, तो उसके लिए हमको क्या चेक करना है, जो वन है उसके एंड पॉइंट्स क्या क्या है, डी और ई, और इनकी जो डिग्री है वो क्या है, वन और थ्री। तो यहाँ पे एक, एक ही एज ऐसी है ई वन जिसके एक वर्टेक्स की डिग्री वन है और एक की थ्री है, तो इसके इक्विवेलेंट कौन हो गया, ई वन हो गया। एफ टू, टू के लिए देखें तो इसके एडजेसेंट कौन कौन है, थ्री थ्री, दोनों जो वर्टेक्स है ए और डी दोनों की डिग्री क्या है, तीन तीन है। तो यहाँ पे देखते हैं तो देखिए यहाँ पे आप ई थ्री भी ले सकते हैं, थ्री थ्री डिग्री है। फिर आप ई फोर भी ले सकते हैं और ई टू भी ले सकते हैं, तो इनमें से आप कोई सा भी ले सकते हो। तो हमने यहाँ पे ई टू ले लिया। फिर नंबर थ्री, थ्री नंबर की जो एज है उसके जो वर्टेक्स हैं सी और डी, उनकी डिग्री कितनी है, तीन तीन है। तो यहाँ पर अब अपन ई थ्री ले सकते हैं, तो ई थ्री ले लिया। फिर फोर, फोर नंबर का देखें तो इसके लिए थ्री थ्री है, तो यहाँ पर हम ले सकते हैं ई फोर। फिर है फाइव, फाइव के लिए देखिए थ्री टू, तो यहाँ पर भी थ्री और टू का Relation मिल रहा है ई फाइव के लिए। और लास्ट में देखते हैं सिक्स, सिक्स के लिए क्या है, टू थ्री, तो यहाँ पर ई सिक्स टू थ्री। ठीक, तो ये जो इंसिडेंस रिलेशनशिप है ये भी मेंटेन होना ज़रूरी है। तो अब हम यहाँ पे क्या ले सकते हैं, adjacency also reserved, therefore G and G dash are said to be isomorphic. Okay, इसका एक और एग्जांपल देखते हैं। अब मान लीजिए कुछ इस तरह से हमको ग्राफ दिए हुए हैं, ये ग्राफ जी है और ये ग्राफ जी डैश है, ठीक है। यहाँ पर यदि हम वर्टेक्स देखें तो V one, V two, V three, V four, V five, V six. यहाँ पर देख लेते हैं A, B, C, D, E और एफ, ठीक है। अब हमको ये देखना है कि isomorphic graph है या नहीं। तो सिंपल जो पॉइंट्स होते हैं उन पॉइंट्स के अकॉर्डिंग यदि हम बात करें तो हम तीन चीज़ें चेक करते हैं। फर्स्ट हम चेक करते हैं same number of vertices, second हम चेक करते हैं सेम नंबर ऑफ एजेस, और थर्ड हम चेक कर लेते हैं सेम डिग्री सीक्वेंस। इस एग्जाम्पल को ध्यान से समझिएगा दोस्तों, ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही आईएमपी है। देखिए अब यहाँ पर अगर हम चेक करें सेम नंबर ऑफ वर्टाइसेस, तो यहाँ पर कितने वर्टाइसेस हैं, सिक्स वर्टाइसेस हैं, और यहाँ पर भी आप देखिए सिक्स वर्टाइसेस हैं, मीन्स दोनों ही ग्राफ में छः वर्टाइसेस दिए हुए हैं, तो ये वाली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है। Second, same number of edges count करते हैं, one two three four five, one two three four five, दोनों में ही बराबर एजेस हैं, ये कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है। डिग्री की बात, बात करते हैं तो वी वन की डिग्री है वन, we one की डिग्री है वन, we to की है टू, वी थ्री की है टू, we four की है थ्री, we six की वन और वी फाइव की भी वन। इसी तरह ए की डिग्री है वन, बी की है टू, सी की है थ्री, डी की है टू, ई की है वन और एफ की भी है वन। डिग्री सीक्वेंस देखते हैं जी के लिए, तो जी का डिग्री सीक्वेंस क्या है, three two two one one one, three two two one one one. इसी तरह जी डैश के लिए देखते हैं तो जी डैश का क्या है, three two two वन वन वन। अब देखिए वर्टाइसेस भी सेम है, एजेस भी सेम है और डिग्री सीक्वेंस भी दोनों का सेम है, लेकिन तीनों पॉइंट अगर आप सेटिस्फाई हो रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि ये दोनों ग्राफ आपको isomorphic graph दिए हुए हैं। इसमें आपको सबसे आईएमपी चेक करना रहता है इंसिडेंस रिलेशनशिप मेंटेन हो रहा है या नहीं। हाँ, यदि तीन में से एक भी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं होती है तो आप ये कह सकते हैं कि ये दोनों ग्राफ आइसोमॉर्फिक नहीं है, लेकिन तीनों प्रॉपर्टी के सेटिस्फाई होने के बाद भी आप ये नहीं कह सकते कि ये दोनों आइसोमॉर्फिक है। उसके लिए आपको इंसिडेंस रिलेशनशिप को चेक करना ही पड़ेगा। कैसे चेक करना है, अब देखिए यहाँ पर जैसे अगर हम बात करें बी फोर वर्टेक्स के बारे में, तो बी फोर वर्टेक्स के जो एडजेसेंट है उन दोनों की डिग्री क्या है, वन वन है, और बी फोर की डिग्री कितनी है, तीन। मतलब थ्री जिसकी डिग्री है जिस वर्टेक्स की, उनके जो एडजेसेंट हैं उनकी डिग्री क्या है, वन वन है। ठीक है, बी फोर की डिग्री कितनी है, थ्री है, और इसके जो एडजेसेंट वर्टेक्स है उनकी डिग्री क्या है, वन वन है। यहाँ पर इसके करस्पॉन्डिंग अगर हम देखें तो हमको एक ही वर्टेक्स मिलेगा जिसकी डिग्री क्या है, तीन है। कौन सा वर्टेक्स है, सी। तो यहाँ पे सी की डिग्री कितनी है, थ्री है, लेकिन सी के पास एक ही एडजेसेंट वर्टेक्स ऐसा है जिसकी डिग्री वन है। ठीक, तो यहाँ पे जो इंसिडेंस रिलेशनशिप है वो मेंटेन नहीं हो पा रहा है और इसलिए ये जो ग्राफ आपको दिए हुए हैं ये आइसोमॉर्फिक नहीं है। ठीक, these graphs are not isomorphic graph because जो ग्राफ आपको जो वर्टेक्स दिया हुआ है B four, because B four is adjacent to two pendant vertex is not reserved. Okay, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, जिसमें हमने देखा है कि isomorphic graph क्या होता है। तो आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.